Kukki's Cooking में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे Bharwa bhindi. उसके लिए हमने 250 ग्राम Bhindi को धोकर साफ करके लिया है।
Bhindi के दोनों साइड के डंठल को काटकर Bhindi में इस तरीके से कट लगाएँगे। सभी Bhindi को हमने काट कर तैयार कर लिया है। अब इसमें मिलाएँगे एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। दस कलियाँ लहसुन और एक मीडियम साइज़ प्याज को दरदरा कूट कर लिया है। सभी मसालों को Bhindi में अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। अब हम गैस पर कढ़ाई को गर्म करेंगे। कढ़ाई में डालेंगे एक टेबल स्पून सरसों का तेल।
सरसों का तेल गर्म हो गया है। तेल में हम डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग पाउडर। हींग पाउडर को तेल में हल्का सा भून लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे Bhindi, जो हमने मैरिनेट करके साइड में रखी थी। सभी Bhindi को ऑयल में डालने के बाद स्पून की सहायता से अच्छे से Bhindi को हिला लेंगे। हमें Bhindi को मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही भुनना है। हम Bhindi को कंटिन्यू हिलाते हुए ढककर पकाएँगे। Bhindi को हम 9 से 10 मिनट तक क्रिस्पी होने तक भुनेंगे। हमें ध्यान रखना है कि Bhindi का मसाला जले नहीं, इसलिए हमें उसे कंटिन्यू हिलाते हुए ही पकाना है। आपके पास टाइम बहुत कम है और आपका मन कर रहा है Bharwa bhindi खाने का, तो ज़रूर से ये रेसिपी ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही Easy recipe है और टेस्ट में भी बहुत अच्छी लगती है। हम देख सकते हैं कि कुछ ही मिनटों में Bharwa bhindi बनकर बिल्कुल तैयार है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, आपके एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब से मेरे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलेगा। Thank you for watching.